हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आज के क्लास में हम बात करेंगे टाइम मैनेजमेंट की और इसमें पेपर डिस्कस होगा Accountancy का, class twelve accountancy. Okay, so discuss करते हैं क्लास ट्वेल्व के Accountancy क्वेश्चन पेपर को एग्ज़ाम हॉल में कैसे मैनेज करना है। जबकि हमें पता है पूरा एग्जामिनेशन के लिए इस पेपर में हमें मैक्सिमम टाइम मिलता है थ्री आवर्स। सो चलिए शुरू करते हैं time management for the three hours paper Accountancy. यहाँ पर आप देख सकते हैं आ, कुछ चीज़ें हैं, section, question type, number of question, time to be spent, total time means maximum time. So first of all हमें रीडिंग टाइम दिया जाता है मैंडेटरी फिफ्टीन मिनट्स, ये सबको मिलने वाला है, ये सीबीएसई के गाइडलाइंस में है। तो एग्जामिनेशन में आपको रीडिंग टाइम फिफ्टीन मिनट्स दिए जाएँगे। उसी फिफ्टीन मिनट्स में आपको रीड करने के बाद आपका जो स्ट्रेटजी है वो जल्दी से प्लान कर लेना है। देखिए पहले ही आ जाता है स्टैंडअलोन एमसीक्यूज़। इससे आगे वाले क्वेश्चंस में, सॉरी आगे वाले क्लासेस जो मैंने लिए हैं वो क्लासेस में आप देख सकते हो, उनमें से एक क्लासेस है ब्लू प्रिंट का। सो वो जो ब्लू प्रिंट डिस्कशन मैंने जिस भी क्लास में किया है वो वाला आप एक बार देख लेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आइडिया हो जाएगा कि कैसे टाइप के क्वेश्चंस और किस चीज़ के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। वो सेक्शन ए जिसमें हमें ट्वेंटी एम सी क्यूज़ मिलते हैं वन मार्क के। सो वहाँ पर टोटल मार्क्स हो जाते हैं ट्वेंटी। सो उसमें से स्टैंडअलोन एम सी क्यूज़ होते हैं फिफ्टीन और मिक्स टाइप एम सी क्यूज़ होते हैं फाइव। तो टोटल फिफ्टीन और फाइव को मिला के ट्वेंटी क्वेश्चंस हो जाते हैं। तो एक मिनट पर क्वेश्चन के हिसाब से अगर हम देखें तो ट्वेंटी क्वेश्चंस के लिए हमें चाहिए ट्वेंटी मिनट्स। तो इस हिसाब से एमसीक्यूज़ के लिए अभी जो प्लान डिस्कस कर रहे हैं इस प्लान में हमने अलॉट किया है thirty minutes, means ten minutes extra. हमें ये काउंट करके चलना है वन मिनट पर क्वेश्चन, तो उसके लिए ट्वेंटी मिनट्स। और फिर मान लो किसी एक क्वेश्चन में कोई दिक्कत आ गया और थोड़ा ज़्यादा टाइम ले लिया, इसीलिए बैकअप के लिए और टेन मिनट्स एक्स्ट्रा रख दिया गया। अगर मान लो आपको ये टेन मिनट्स ज़रूरत करने के लिए आ, वो उस मोमेंट में चाहिए ही नहीं, उससे पहले ही अपने सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिए, तो वो टेन मिनट्स आप नेक्स्ट जो भी बड़े क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो उसमें जाके ऐड ऑन कर सकते हो। तो ये हुआ बीस मार्क की बात, ट्वेंटी मार्क्स के बाद ट्वेंटी मार्क्स के जितने भी वन मार्क क्वेश्चंस एमसीक्यूज है वो डिस्कस कर लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन बी, जिसमें हम थ्री मार्क के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं।
शॉर्ट आंसर वन जिसमें थ्री मार्क्स के क्वेश्चन टोटल सिक्स आने वाले हैं। सिक्स मार्क्स के three six question three marks के मतलब एटीन मार्क्स आने वाले हैं राइट सो सिक्स क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन को डील करेंगे पाँच मिनट में। फाइव मिनट्स पर क्वेश्चन उस हिसाब से हमें टाइम लगना चाहिए थर्टी मिनट्स राइट सो यहाँ पर भी फाइव मिनट्स एक्स्ट्रा रख दिए गए। So thirty five minutes okay next section C जिसमें शॉर्ट आंसर टू मतलब फोर मार्क्स के क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया जा रहा है। उसमें आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे three questions three questions four marks मतलब twelve marks total so three question को डील करने के लिए हमने टाइम अलॉट किया है पर क्वेश्चन एट मिनट सो पर क्वेश्चन एट मिनट के हिसाब से हमें टाइम चाहिए ट्वेंटी फोर मिनट्स तो यहाँ पर टेन मिनट्स एक्स्ट्रा लिखा है मतलब टेन मिनट्स नहीं इलेवन मिनट्स एक्स्ट्रा गिवन है यहाँ पर। So twenty four plus eleven is equal to thirty five okay next हमारा लास्ट सेक्शन जो कि लॉन्ग आंसर है, जिसमें सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, वहाँ पर टोटल क्वेश्चंस होंगे five questions okay so इन फाइव क्वेश्चंस को डील करने के लिए पर क्वेश्चन के हिसाब से ट्वेल्व मिनट्स रखा गया है। Twelve minutes पर क्वेश्चंस सो टोटल हमें सिक्सटी मिनट्स चाहिए। फाइव मिनट्स एक्स्ट्रा रखा गया है ताकि कोई भी दिक्कत आए तो आप उसको हैंडल कर पाओ। ठीक है? और ये बात ज़रूर याद रखना, चार पाँच मिनट तो यूँ ही कैसे ना कैसे बर्बाद हो ही जाएँगे। लाइक सिग्नेचर करना या फिर कोई भी डेस्क रिलेटेड इशू हुआ या फिर पानी पीना या फिर कुछ भी कुछ भी छोटे मोटे चीज़ तो आएँगे पूरे तीन घंटे में, जिसके दौरान आपके पाँच दस मिनट तो बर्बाद होने ही वाले हैं। तो आप मान के चलो ये जो बोनस में हर एक सेक्शन में थोड़ा थोड़ा टाइम दिया गया है, वो पूरा तो आप यूटिलाइज नहीं कर पाओगे, कुछ ना कुछ तो आपका बर्बाद हो ही जाएगा, बाकी जितना भी एक्स्ट्रा रहता है उस हिसाब से आप यूटिलाइज कर लेना। ठीक है, Accountancy पेपर में टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हर बार हर एग्ज़ाम में ये देखा गया है कि अकाउंट्स के क्वेश्चन अगर आपको वन से लेके थर्टी फोर तक सारे के सारे क्वेश्चंस आते भी है, फिर भी आप अटेम्प्ट नहीं कर पाते हो। बहुत मैक्सिमम स्टूडेंट्स के साथ ये प्रॉब्लम होता है। सो अकाउंट्स के पेपर में टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। आप कोशिश करके देख लो, तीन घंटे के अंदर आपको अगर पूरा सैंपल पेपर के क्वेश्चन सब आते हैं और फिर आप वही सैंपल पेपर लेके बैठते हो तो तीन घंटे के अंदर आप ख़त्म कर पाते हो कि नहीं। मैं ये श्योर हूँ कि आप ख़त्म नहीं कर पाओगे।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टाइम गिवन है उनको अच्छी तरीके से यूटिलाइज करना है और मैक्सिमम ट्राई करना है कि एक्स्ट्रा टाइम आप टच ही ना करो, वो बच जाए, ठीक है। तो इस हिसाब से ये सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट होने के बाद और ये एक्स्ट्रा टाइम काउंट होने के बाद भी आपके पास पंद्रह मिनट रह जाएँगे, that is revision time. So पूरा अटेम्प्ट करने के बाद पंद्रह मिनट लगा के पूरे आंसर शीट को पहले से लास्ट तक अच्छे से चेक कर लेना है। फिफ्टीन मिनट्स में पूरा रिवीजन करना है, फिर तुम अगर सेटिस्फाइड हो जाओ then submit करना है, ठीक है। सो टोटल टाइम हो गए 180 मिनट्स, आप काउंट करके देख सकते हो 180 मिनट्स को अच्छी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। अब टू पॉइंट्स देख लेते हैं। ये जो सिंबल्स यूज़ किए गए थे वो है approximate time, means one minute plus और माइनस, ओके। और जो स्टार जहाँ जहाँ पर यूज़ किए गए थे extra time for competency based questions is suggested, यानी कि जो भी एक्स्ट्रा टाइम यहाँ पर गिवन है वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन में आप यूज़ कर सकते हो। उनके क्वेश्चंस पढ़ते पढ़ते और समझते समझते ही एक मिनट से ऊपर लग जाता है, तो वो कहाँ से आप अटेम्प्ट कर पाओगे। तो उनमें एक्स्ट्रा टाइम को यूज़ करने हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। Now we will discuss about some important things. Uh, that number one, the mandatory 15 minutes reading time should be used to skim through the paper and decide which question paper questions to attempt first. Means जैसा कि मैंने बोला 15 मिनट्स जो रीडिंग टाइम के मिलते हैं according to the CBSE guidelines वो मैंडेटरी है, आपको डेफिनेटली मिलेंगे। उसी में आपको स्ट्रेटेजी बना लेना है, कौन से क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करना है, कौन से क्वेश्चंस को बाद में अटेम्प्ट करना है, फुल स्ट्रेटेजी रेडी कर लेना है, ठीक है। Next, uh, number two, revision time is a must to have at the end to achieve three things. Uh, three things वो क्या है? पहला है attempt the question you have left और are not hundred percent sure about. कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आपने छोड़ दिए हैं। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि या तो आपको आते थे, आपने बाद में अटेम्प्ट करोगे ऐसा बोल के छोड़ा, या फिर आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं थे और बाद में अटेम्प्ट करोगे ऐसा बोल के छोड़ा। तो कुछ भी हो, सिचुएशन कुछ भी हो, आपने क्वेश्चन जो छोड़ दिया था वो बाद में आप अटेम्प्ट कर सकते हो रिवीजन टाइम में। Then one more point, that is check if any question that means sub part is left unattempted. Means कुछ क्वेश्चंस होते हैं ना बहुत बड़े क्वेश्चंस, उनके कुछ सब पार्ट्स भी होते हैं जो आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होते हो तो बाद में लिखोगे ऐसा बोल के छोड़ दिया, तो उनको भी आप अटेम्प्ट कर पाओगे।
Then double check if the correct options are picked in the objective section. जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है वहाँ पर आपने करेक्ट ऑप्शंस चूज़ किया है कि नहीं किया है, उसको डबल चेक करो, ठीक, क्योंकि क्योंकि हर बारी में हम कुछ ना कुछ गलती कर ही देते हैं, तो डबल चेक होने के बाद वो रेक्टिफाई हो जाता है। सो ये तीन पॉइंट्स कवर हो जाते हैं रिवीजन टाइम में। सो रिवीजन टाइम जो 15 मिनट्स अलॉट करके रखे हुए वो आपको अच्छी तरीके से यूटिलाइज करने हैं। याद रखो ये रिवीजन टाइम कोई सीबीएसई के गाइडलाइन में नहीं है। हाँ, सीबीएसई के गाइडलाइन में सिर्फ रीडिंग टाइम है जो एक्स्ट्रा 15 मिनट्स आपको पहले मिल जाएंगे। बाद में जो भी टाइम्स आपके साथ डिस्कस किए गए हैं, ठीक है, ये टेबल में ये सारे प्लान वाइज है। आपको तो सीबीएसई की तरफ से टोटल 180 मिनट्स मिलेंगे जो कि 3 आवर्स है। उन 180 मिनट्स में ही ये सब डिस्ट्रीब्यूटेड है, सेपरेट सेपरेट करके बताया गया है। तो इनको आपके हिसाब से आप अपने तरफ से यूज़ करोगे, अलग से कोई टाइम नहीं मिलेगा। अलग से सिर्फ रीडिंग टाइम ये जो मैंडेटरी है 15 मिनट्स, वो क्वेश्चन पेपर मिलते ही अटेम्प्ट करने से पहले आपको मिलेगा। सो, कोई भी डाउट हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछो, डाउट्स लेके प्लान मत बनाओ, ठीक है। सो I hope आप अच्छी तरीके से ये टाइम मैनेजमेंट करोगे Accountancy पेपर का। हाँ, आपने भी प्री बोर्ड्स दिए हैं, pre board 1, pre board 2 और बहुत सारे सैम्पल पेपर आपने खुद से भी ट्राई किए हैं, तो आपको ये डेफिनेटली पता होगा कि टाइम मैनेजमेंट में बहुत दिक्कत आती है, स्पेशली अकाउंट्स के पेपर में। कुछ मैथ्स करते करते ही पूरा टाइम चले जाते हैं। तो आप ऐसा एक क्वेश्चन पेपर लो, सैम्पल क्वेश्चन पेपर लो जिसके सारे मैथ्स आपको आते हैं, पहले से आपने एक बार सोल्व कर लिया, उसी को लेके फिर से करने बैठो 3 आवर्स का टाइमर लगा के, फिर भी देखो आपको टाइम मैनेजमेंट में प्रॉब्लम आएगा। सो, तब आप क्या करना, ये जो टाइम मैनेजमेंट के कुछ, उम, पैटर्न्स यहाँ पर डिस्कस हुए हैं उनको आप, आ, उस हिसाब से इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करना, तभी आपको रिजल्ट्स नज़र आएंगे। फिर भी जो टॉपर्स होते हैं, जो बहुत ज़्यादा ब्राइट स्टूडेंट्स होते हैं, वो उनके लिए मेरा सजेशन है, यहाँ पर दिए गए जो टाइम अलॉट किए गए हैं उनमें थोड़ा बहुत आप अगर मॉडिफाई करना चाहो तो आप अपने हिसाब से ज़रूर मॉडिफाई करो। वो कुछ एक सैम्पल पेपर्स टाइमर लगा के देने के बाद, मीन्स मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने के बाद आपको खुद ब खुद आइडिया हो जाएगा कि कौन से जगह में टाइम, अ, थोड़ा कम या ज़्यादा करना है, ठीक है। हमेशा अपना पर्सपेक्टिव से सोचो, थोड़ा बहुत एडजस्ट करना है, एडिट करना है, उस हिसाब से आप प्लान बनाओ। प्लान बेहतरीन होना चाहिए, अल्टीमेटली एग्ज़ाम बेहतरीन होना चाहिए। So give your best, do your best. जैसा तुम सोच सकते हो ठीक वैसा ही तुम कर सकते हो। सोच में ही हमारी शक्ति होती है। Keep learning, keep growing. This is Mr Supriyo signing off.